हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो यार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे important questions from the chapter how do organism reproduce. Video में आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं बता दूँ, ये सारे क्वेश्चन जो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं वो रिड्यूस सिलेबस पे बेस्ड हैं, यानी 2021 board examination के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप सभी जानते हैं गाइस, मैं class 10 के हर एक सब्जेक्ट एसएसटी, Maths, Science के Chapterwise इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस बना रहा हूं। तो अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और गाइज ये सारे क्वेश्चन मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर्स को, प्रीवियस ईयर board examination के पेपर को एनालाइज करने के बाद लिखा है, तो ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। और जब भी आप वीडियो को देखो, वीडियो में जब भी आप क्वेश्चन को देखो तो उसी वक्त पॉज करके आंसर गेस करने का कोशिश करना है। चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यार सबसे पहले बात करते हैं हम 1 मार्क्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन है, the ability of a cell to divide into several cells during reproduction in Plasmodium is called A budding, B reduction division, C binary fission और डी मल्टीपल फिजन। वीडियो को पॉज करके आंसर गेस करने की कोशिश करो और उसका, उसका आंसर कमेंट में जरूर लिखना, उसके बाद आंसर मैच करना। तो आंसर है guys D multiple fission. Next question, in the following figure different stages of binary fission in amoeba are depicted which are not in proper sequence. तो गाइज यहाँ पे बाइनरी फिजन इन अमीबा का स्टेज, स्टेजेस दिखाए गए हैं जो कि प्रॉपर सीक्वेंस में नहीं है। आपको करंट सीक्वेंस बताना है जो कि ऑप्शन दिए गए हैं और उस ऑप्शन में से राइट सीक्वेंस को सेलेक्ट करना है कि किस स्टेज के बाद दूसरा स्टेज होता है, फिर इसके बाद तीसरा, फिर इसके बाद चौथा। तो इसका आंसर होगा guys A. Next question, the characteristic transmitted from parents to offspring are present in. जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में कैरेक्टरिस्टिक ट्रांसफॉर्म होते हैं, ट्रांसमिट होते हैं, पास आउट होते हैं, वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं? A cytoplasm, B ribosome, C Golgi bodies, D genes. तो इसका आंसर होगा guys D genes. Next question, fertilization is the process of, और आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से आपको बताना है कि फर्टिलाइजेशन किसका प्रोसेस है, फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस क्या होता है। यहाँ पे आपको फर्टिलाइजेशन डिफाइन करना है और इन ऑप्शंस में से सेलेक्ट करना है जो कि बेस्ट सूट करता है। तो इसका आंसर होगा is B, fertilization is the process of fusion of nuclei of male and female gamete. तो इसका बी आंसर होगा fusion of nuclei of male and female gamete.
तो अब बात करेंगे इस थ्री मार्क्स के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन है what is vegetative propagation write the names of any two plants grown by this method आपको वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के बारे में बताना है और write the names of any two plants grown by this method इस मेथड से दो ऐसे प्लांट्स का नेम बताइए जो कि इस मेथड से ग्रो किए जाते हैं। तो ये रहेगा इसका आंसर। आप जब भी क्वेश्चन को देखें तो वीडियो को पॉज करके उसी वक्त आंसर राइटिंग का प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसके बाद आप मैच कर सकते हैं आंसर से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है guys draw label diagram to show that particular stage of binary fission in amoeba in which its nucleus elongates and a constriction appears in its cell membrane. तो यहाँ पे गाइज आपको डायग्राम बनाना है, एक लेबल डायग्राम बनाना है बाइनरी फिजन इन एमीबा का, लेकिन आपको पूरा स्टेज नहीं बनाना है, पूरा आपको सीक्वेंस नहीं बनाना है, आपको एक पर्टिकुलर स्टेज बनाना है जिसमें कि न्यूक्लियस उसका इलोंगेट होता है और एक कंस्ट्रिक्शन अपीयर होता है in its cell membrane. Answer जब भी आप देखो तो आप अपने दिमाग में फ्रेम करने की कोशिश करो या उसी वक्त कॉपी पेन उठा के आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कर सकते हो और बाद में आंसर मैच कर लेना। तो ये है गाइस इसका आंसर। अब बात करते हैं गाइस फाइव मार्क्स के लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन है based on the given diagram answer the questions given below. A label the parts A B C D. B name the hormone secreted by testes and mention its role. C state the functions of B and C in the process of reproduction. यानी जो आपको डायग्राम यहाँ पे दिया गया है वो पूरी तरह से लेबलिंग नहीं की गई है, यानी आपको लेबल करना है। लेबल करने के बाद आपको आ, वो हार्मोन का नाम बताना है जो कि टेस्टिस से सिक्रेट होता है और उसका रोल बताना है आपको। और सी में बताना है the functions of B and C in the process of reproduction. तो ये है गाइस इसका answer. Next question, what is reproduction, list its two types. B how are the modes of reproduction different in unicellular and multicellular organism. तो आपको बताना है कि रिप्रोडक्शन क्या है और इसके दो टाइप्स। उसके बाद how are the modes of reproduction different in unicellular and multicellular organism, यानी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में रिप्रोडक्शन के मोड्स किस तरह से डिफरेंट हैं वो बताना है आपको। तो ये है गाइस इसका आंसर।
Next question, draw a diagram of longitudinal section of bisexual flower and label the following: ovary, anther, style, stigma, filament. Identify from these the female reproductive organs and state one function of each. यानी आपको एक लॉन्गिट्यूडनल बाइसेक्सुअल फ्लावर का एक लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन, अ, का डायग्राम बनाना है, और diagram of longitudinal section of bisexual flower, और उसमें लेबलिंग करनी है ovary, anther, style, stigma and filament. और इसमें से मेल रिप्रोडक्टिव और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का आइडेंटिफाई करना है और इनके फंक्शंस बताने हैं सभी के एक। तो ये है गाइस इसका answer. So thanks for watching guys, I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करना, और अभी तक अपने पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं, मैंने बहुत सारी वीडियोस अभी तक अपलोड कर दी अपने चैनल पे, अ, chapterwise answer, chapterwise questions for board examination 2021, which is important, तो जाके देख लो और सारे वीडियोस को देख लो। उसके बाद अगर, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाओ ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुम्हें मिलती रहे। और मिलते हैं अगले वीडियो में।